आप सबका आपके यूट्यूब चैनल सेल्फ एल्प में स्वागत है आज हम चल्षा करेंगे समांतर माध्य के रूप में समझने से पहले मैं आपको खोड़ा रिगॉल करता हूँ पिछली कक्षा में आपने पढ़ा कि ओस्त के बाएं में पढ़ा उसी के जैसा है यह लेकिन समांतर माध्य उसका अक्षित थोड़ा बढ़ा है जैसे हम कई करक्षा दस के विद्यारती है उनके बीच में गणित में कितने अंक प्राप्त हुए दस में से उनकी तुलना करना जाते हैं तो हम उसके लिए उसके आंकडों का एक मद्यमान याद कर लेते हैं यह तो आसान कि तुलना मद्यमान के दोआरा ही करते हैं उसी को मद्यमान Hill कुई को समांतर मध्य कहते हैं अब अपना समांतर मध्य जो देखुओं इस प्रेकारसे rare जो रिसिक कोई भी सिहहां आता जैसा है एक्स टू एक्स त्री और एक्स एंड इस प्रिकार से आपके पद दे रहें हैं एक दो तीन चार पाज एन तक है इस प्रिकार और ये कुल पद है इसमें कुल पद आपके होगए है इसमें हमें समांतर मादी जो हम इस प्रिकार से लिखते देगे समांतर मादी जिसकों एक से बार के द्वारा प्रत्रस्त करते हैं इसके बार एक से बार के द्वारा प्रत्रस्त करते हैं इसको इस प्रिकार से लिखते हैं अब यह होता है कि यह क्या है इसको हम सिग्मा बोलते हैं क्या बोलते हैं सिग्मा आई इसको इसको काम में लेते हैं और सिग्मा जो गनीत के अंदर जो हम काम में लेते हैं वो योग के लिए या जोड के लिए हम इसको काम में लेते हैं अब जिसे एक उधारनत के द्वारा हम समझते हैं जिसे कीज़े से आपके पार एक, दो, तीर, चार और दस तक गिंती हैं इसका हमें समानतर माध्य ज्याद करना है हम यहाँ पर क्या करते हैं एक से बार लिखते हैं एक से बार जिगते हैं आपके पास दस है इसमें अगर हम इनको जोडते हैं अपने पास 55 बटा दस आजाते हैं और इस प्रकारश का समानतर माध्य है जो आपका 5.5 आजाता है अब हम चलते हैं प्रस्णावली के उपर सवाल नंबर एक आपको साथ उपना जो पहला सवाल हो है यदि एक कर्चात के गणित विशय में दस आजाते हैं प्राफ्तांग बावन पिचितर चालीज सितर तियारीज चालीज पैसाट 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 अरतारीज वावन हो तो समांतर माद्य ग्याद कीजिए देखिए सबसे पहले हमें समांतर माद्य का सुत्र ग्याद रुना चीए समांतर माद्य हम लिखते हैं और इंगलीज में इसको आर्फ्रमेटिक में भी कहते हैं समांतर माद्य बावर एक्स बार बावर सिगमा आई बन टू एन एक्स आई अ अब हमें क्या करना है यहां पर जो देर रगा आपका 52 प्लस 75 प्लस 40 प्लस 47 प्लस 43 प्लस 45 प्लस 35 प्लस 48 प्लस बावन यह है अपने पास आप देखिए इक चीज घ्यान रखिए दस चात्र है यहां पर संक्या भी दस है अब हम इनको जोड़ते हैं तो आपके पास इनको जोड़ेंगे आप तो आपके पास आएंगे 520 प्लस seven이면 यहां प्लस 45 प्लस कोड़ना और यह जोड़ेंगे आपके पास पास इनको फड़ेंगे आपके पास फांस भी आइंगे बटा को और गवरे। जिसको है मौ समानतर मद्य के नाम से चांदके हैं कि एक विद्याले के सहे क्रमचारियों का मार्ज़ी amor रूपयों में सत्रह सो बीस इस कि पचास सत्रह सो साट उस्क इस समानतर मद्य ग्यात की मुठाओ जी तो पहले समानत्र माझे का सुत्र लिखना हो गा यह सुत्र अगर आपको याद है तो आदा सवार आपका वेसे ही हो जाता है एक्स वाल इसलिक ओड़ शिकमा एक्साइइ आए वन टू एन यह बहुत शाए नाई भी लिखते हैं वन टू एन तो भी चलेगा यहां सिग्मा एक्साई ही होना चुछ है और बटा एन हो जाए मैं यह लिख सकते हूं अब हमें क्या करना है यहां पर देखें आपका एक्साई का मतलब 1720 आपका 1720 प्लेस 1750 प्लेस 1760 प्लेस 1710 खीक है ना बटा आपके पास साहे करम चाहिए की संक्या कितनी अभी एक दो तीर और चार यहां पे भी लिख दिया यहां से भी आप गिन दो एक दो तीन चार इसको मलब हमें चार भाग देना है करम चाहिए अपने पास इतने हैं हमें चार का ही भाग देना है अब हम इनको जोड़ते है देखिए सबी काई पर सबकी पास 0 है गजिरो लिख दिया इसके बार हम जोड़ते कि एक छे और साथ शाथ बारा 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 दो चोगदा अज्कार चोगदा का चाला चाहा अज्टीका एक हो गया फिर पिर चोड़ी के साथ एक आठ चोगदा साथ चोगदा इक पंदड़ा पन्दार साथ बाईस बाईस और साथ उनतीस ये फिर आंसलिके दो हो गए दो एक तीन चार पांट और उच्छे इस प्रिकार से आपका ये योग है वो आपका 6940 हो गया अब हमें इसमें हमें क्या करना भाग देना है अब भाग आप किसी भी विद्धी से दे सकते हैं 6940 इसे भी विद्धी से आप पहले भाग देंगे इसमें एक बाज जाएगा फिर दो बचेंगे यह ओगे आपने पास फिर साथ बाद साथ चोब अथाईस आपका वापस बागे निकाला एक पिर चार उतार लिए या से चबदा होगे अब चार का बाद आपस देंगे तीन ब दो बचेंगे जीरो उतार लिया अब चार का बाद देंगे पांच बाद जाएगा आप चार बंजे बीस और यहां सेस्पल जीरो बच लिया अपने पास आंसर इसका हो गया एक जास साथ सो पैटीस रूपे यह आपका समानतर माद्य हो गया आपसाथ में अगला सवाल तीसा बहुत ही बड़या सवाल है और यह चोटी-चोटी सवाल जाते हैं दो नमर के उसमें हम उमन पूछा रहता है बहुत सिंपल सा सवाल है अब आप यहां लिखते हैं आपका एक सवास इसमें पहले से दिया वाह है और हमें एक से ज्यात करना इसमें अंकर दे रखे हैं एक दो तीन चार पंच साथ आठ आठ आट आप धे रखे जिसमें एक अग्यात है उससे में ग्यात करना है एक्स तीन प्लस चार प्लस आठ प्लस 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 अंच्छ प्लेस तीन प्लेस दो प्लेस एक बटा आठ ठीक है न है इसके इन से हम एक मान लेते हैं कि यहां पर वज़ गुणा करना पड़ेगा बराबर यह चार लिखा में ने बराबर इनको जोड़ते हैं प्लेस बटा आठ अब हम इसको एक मान किसका वज़ गुणा करते हैं इस प्रकार से यह इससे गुणा बज़ेगा और यह इससे गुणा बज़ेगा मैं इस पर लिख देता हूँ तो यहाँ पर देखिए आपने पास यह 26 प्लस X हो गया एक से गुणा करेंगे इसको तो वही संक्या वापस आती है और यह हो गया आपने पास 4 गुणा 8 ठीक है यह 26 प्लस X यह 32 ठीक है एक से ब्राबर 32 अब हम क्या करते हैं इस 26 को उदर पक्सांतन करेंगे यह प्लस का है उदर जाके आपका माइनस 26 हो गया तो एक से ब्राबर अपने पास आठ सिंख्या हो गया ठीक है यह आपका अंसर हो गया एक सका जुमार है आपका चेह हो गया कि अगला सवाल है कि क्रिकेट के खिलाडी ने दस पहाजियों में क्रिमे से साथ बाज़ चपन चौसर जीरो सप्तावन तैस सप्ताइस नो और यह तर रण बनाएं उसके इन पहाजियों के रणुगा और सब्सक्राइब कि अभी जो हम गयाद करें और समानतर माद्य एक ही सुत्र है आगे जो पढ़ेगे तो अलग वीडियो में शर्चा करेंगे अभी अपना जीसे ओस्त गयाद करना है तो ओस्त यह समानतर माद्य जो है आपका इसको हम लिखते है एक से बन प्लस एक स्टू प्लस एक स्टेन तक लिखेंगे और यह आपके पास दस यह नहीं दस इंक्या है दस पार यह आपके दस हो जाएगा एक स्टेन तक लिखाली दस नंघ्रे अर्णिया कर जोड़ें आपके पास 60 प्लस 42 प्लस 58 प्लस जीरो प्लस 57 प्लस 35 प्लस 27 प्लस 9 एंगे तर्ट है इनको जोडते हैं सबको जोडते है तो आपके पास सिंख्या है 449 आएकनके नहीं है और फिर 10 नो लगा दिया तो यह आपके पास निया इस पॉइंट नो रन हो गए अब अब अपना वजे पांचों सवार एक माशिक प्रिक्साय में दस विद्यारतियों के द्वारा अंग्रेजी में प्राप्त निम्न अंकूम से समानतर माध्य की गणना कीजिए अब इसने दिया एक से लेके दस तके आपके रोल नंबर है और प्रतेग रोल नंबर वाले इसने एकने 30, 28, 32, 12, 18, 20, 25, 25, 26, 14 नंबर अलगल रोल नंबर वोने प्राप्त किये हैं हमें समानतर माध्य ज्याद करना है तो यहां देखिया आपका माध्य लिखे तो भी वही बाद होगी और समानतर माध्य लिखेंगे तो भी चल जाएगा इसका आगे सुट्र एक साई और यह आपको बार बार लिखने की जड़ती भी नहीं है इस उत्र लिख दिया प्रियाप्त है अब आपको क्या करना है यह जो संगय है आपकी यह अनुक्रमान को नहीं लिख रहा है यह सहीं कि प्राप्तांग कितने हैं हम प्राप्तांगों का ज्याद कर रहे हैं तो 30 28 32 32 12 18 20 25 15 15 27 24 बटा आपको क्या करना है दसका भाग देना है अब हम इनको जोडते हैं इन सब को हमें क्या करना है जोड़ना है अगर हम इनको जोड़ेंगे तो हमारे पास देखिए आप जोड़ें रिष्प हैं चेज़ा 10 15 20 20 20 28 38 32 32 32 राठ चारीस चारीस का जीरो हो गए है आसल का चार हो गया चार एक पांच दो साथ आठ दर्स 12 13 14 17 17 19 19 19 22 220 हो गया बठाद 10 हो गया आपके पास 0 से 0 कर जाएगा आपके पास यहां बजेगा 22 22 अंक जो आपका समांत्र माते है वो आपका 22 अंक आ गया आप तो साथ ही अपना यह अगला सावाल है कि जालेग के पुस्तकाले से 10 दिन में चात्रों को दी गई पुस्तकों की संक्या निमल दिखिता है प्रती दिन दी गई पुस्तकों की ओस्त संक्या याद करें सबसे बार समांत्र मात्य हो चाहे ओस्त हो एक से बार हमें लिखना है सुत्र लिखना एकस आई यह दस दिन है तो यहां आई वन टू टे लिखेंगे और एकस आई लिखेंगे अब हम इनको जोड़ते हैं अप्रे पास लिखेंगे तीस यह तीन सो चार सो पांच चार सो पच्पन और चार सो नवाशी तीन सो पिजट्तर दो सो अशी चार सो अठारा प्लेस पांच सो दो प्लेस तीन सो प्लेस चार सो चंतर आप यह बटा आके दस हो जाएगा क्योंकि दस दिन है देखेंगे और पस गेम भी लिए दस दिन क्या है यह एक दो तीन चार पांच चार शाथ आठ नो और दस अब हम इनको जोड़ते हैं जोड़ना आपको आता है कि दिन खशतर पनच चार शाह हो गया अधि आपके बादेगा सब्सक्राइब कर दो जोड़ते हैं आपके पास चारीज़ का फीज जिरू आशिका चार हो गया चार और चार हाट यह ज्यारा हो गया सोला हो गया सोला हो गया सब्सक्राइब सब्सक्राइब करना है यह आपका जीरो से जीरो कट गया आपके पास क्या खरना है यह आपके पास चार्सो पुस्त के प्रति दिन यह आपका आंसर हो गया सवाल बड़े लिखते हैं लेकर आंसर बहुत ही छोटे है हाँ तो साज़ा अपना यह अगला सवाल है कि एक कच्छा के वर्ग एक के पचीछ सात्रों का ओसत बार 51 किलो ग्राम है यह 51 किलो ग्राम जबकि B वर्ग के 35 चात्रों का ओस्त बार 54 किलोग्राम है इस कच्चा के कुल 60 चात्रों के ओस्त बार की गरना किजिए देखिए इसमें हमने अभी तक सवाल गिए उससे थोड़ा साल गए है इसने 25 चात्रों का ओस्त बार दिया है is equal to 51 किलोग्राम दे रखा है हमें इसका कुल बार गयाद करना है तो हम यहां लिखेंगे 25 चात्रों का कुल बार यह तो उस्त बार है हम यहां कुल बार गयाद कर 51 इंटू 25 यानि इसको हम इससे 25 को 51 से गुणा करेंगे हमारे पास कुल बार रहेगा इसको गुणा करता है 25 से कम 25 दो परचीश बिन यह 125 से 27 किलोग्राम 1275 किलोग्राम आ गया इसी प्रकार वर्ग भी के 35 चात्रों का ओस्त बार आपको दे रखा देखी यहां पर यह आपको 35 चात्रों का ओस्त बार 54 किलोग्राम है और तो इसी प्रकार बी 35 बी वर यह 35 चात्रों का कुल बार गयाद करेंगे कुल बार प्राबर चोपन इंटू 35 अब हमें क्या करना है इसको गुणा करना है तो गुणा करेंगे तो अपने पास यह 890 आप किसी से भी किविदी से आप अलग से गुणा कर सकते हैं और यह भी आपके किलोग्राम हा जाएगा अब अपने इसने पूचा है कि इस कच्चा के कुल 60 चात्र है इनका 60 का उस्त बार में गयाद करना है तो देखिए हमें 60 चात्रों का कुल बार में गयाद करना है तो 25 प्लस 35 ब्राबर 60 होता है चात्रों का कुल बार अपने पास देएगा इसके लिए हमें क्या करना एक तो ये वाला दूसरा ये वाला 1275 प्लस 1890 इन दोनों को हम जोड़ेंगे जोड़ेंगे पर हमाल पास आएगे देखो पांच जीरो पांच पांच हो गया नो और साथ सोला हो गया आशी का एक है और आठ दो दस लेगे ज्यारा हो गया आशी का एक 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 दो और एक आशी का तो 365 किलोग्राउं केजी किलोग्राउं किगरा किलोग्राउं तो अपना ये कुल बार हो गया हमें इसका ओस्ट बार याद करना है हम यह लिखेंगे साट चात्रों का और सक भार बराबर साट चात्रों का कुल भार बटा साट ठीक है एक सो पैस्ट बटा साट आ गया अब हम इसमें क्या करते हैं भार दिते हैं तो देखिए साट का भार दिना बहुत मुश्किल है लिकिए उस्ट में थर बतार आँ आपको इसको मैं इस प्रिकार से लिखता हूं शे इंटू दस यह दस है दस को हम क्या करते हैं अपने पास यह 65 बटा च्छे हो गया अब च्छे का भार आप बढ़िया समय से लगा सकते हैं तो इसमें जब हम भार लगते हैं तुन सुब्सकिल हो ग्याओ भार आओंट में च्छे का बाज देना है यह पांच बाज जाएगा जो है आपका साथ बच्चों का ओस्ट बार को गया है यात पने हाथ यह अगले साथ ऑनले की पांस अठारा है ये जिदि एक सच्छा का दी जाए तो उस्ट सॉला हो जाता है हटाई गई संध्या में कि हमारा दिया है कि पांच संख्या का ओर्षत अपने को दे रखा है अठारा ठीक है तो पांच संख्या का ओर्षत अठारा दे रखा है प्राबर नम्दे एक संख्या हटा दी है तो चार संख्या का ओर्षत आपको दे रखा है तो चार संख्या की कुल राश्ची वह जाती है पुल भार पुल वजन जो भी अंकम है वह चार इंटू 16 पराबर 64 इकाई जो भी आपकी इसमें इकाई देर किये अब हमें हटाई गई संख्या गयात करनी है तो हटाई गई संख्या यही गयात करना है उसके लिए हम जा करते हैं इसमें से इसको गटा दें क्योंकि यह पुल पांस संख्या का भार है यह चार संख्या का है तो 90 माइनस 64 अगर हम इसमें से गटाते हैं अब देखिए यहां जिरों में से चार के टाना अब गाट रही है अब दस दस में से चार के तो यह एक उधार दें दिया आठ बचा आठ में से च्छे गें तो दो यह चब्वीस जो अटाई की संख्या है वह अपकी चब्वीस है तो साथ यह अपना नवा सवाल है तेरा संख्यां का माध्य चोईस है यही प्रतेग संख्या में तीर जोड दिया जाए तो नए माध्य में क्या परिवत्न होगा आपके पास एक सबार बराबर आपका चोबीस दे रखा है और एक सबार इस इगवल टू अपने पास है एक स वन प्लस एक्स टू प्लस इस प्रता से तेरा संख्या है बटा तेरा है प्राबर चोबीस दे रखा है ठीक है अब हमें क्या करना हर एक संख्या में नया माध्य ग्याद करने के लिए हम क्या करते हैं एक्स डेस बाहर लिखते हैं और यहां लिखते हैं एक्स वन प्लस तीन एक्स टू प्लस तीन इस प्रकार से एक्स तेरा प्लस तीन बटा तीरा लिग देते हैं अब हम इसको जोडते हैं तो एक्स वन प्लस एक्स टू प्लस एक्स त्री प्लस एक्स तेरा प्लस यह आपकर पास तीन प्लस तीन प्लस इस प्रकार से तेरा बार तेरा आ रहे हैं बटा आपका 13 है ठेक है साचियो अब हम इसको अलग-लग किरा लेते हैं यह आपके पाद X1 plus X2 plus X13 बटा 13 हो गया और प्लस यह आपको पास तीन तीन बार तीन जो 13 बार है तो मैं यहां लिख दिता हूँ और इनको जोडते हैं तो 49 हो जबते हैं बटा 13 हो गया यह बिल्कुल यहां से देखो यह X बार है अपना तो यहां पर मैं लिख देता हूं इस पूरे के एक सब्सक्राइब अपने पास क्या है चोबीस है और 49 में हम 13 का भाग देते हैं तो तीन आता है इस प्रगार से आपका जो माध्य है वो नया माध्य वो 27 है अगर आप कंपीटिशन में बैठ रहे हैं आप वो सिदा सा यह करना है जितने संक्या आप से जोडने या घठाने के लिए चोईश है इसमें आप से कारे तीन से क्या प्रतेग में जोड़ दो आप सिदा तीन जोड़ के सब्सक्राइब दो यह आपका कंपीटिशन के बेश पर है यह की सामतोश फथ्यों हूँ इसे परीका अ तेख आहिए थैं चे पांच कर्मकरी का सेवा निर्थोर्टी के समय कितना भेत्व देंखिट न 나와 है पांच कर्म चारी का और सथ बराबर इसने दिया आपको तीन हजार यहां पे तीन हजार दें गया है तीन हजार हो गया रुपे है तो पांच कर्म चारी का कुल वेतन बराबर पांच इंटू तीन हजार बराबर पन्रा हजार रुपे कुल हो गया कुल वेतन बराबर पन्रा हजार मिलता है एक शिवा निवर्ट हो गया तो चार कर्म चारी का और सथ बराबर पांच इंटू है आपका तो यह आपके पास देरगा 3200 रुपे है 3200 रुपे हैं हम निकालते हैं चार कर्म चारी का कुल वेतन बराबर पन्राबर पन्रा पन्राबर पन्रा निवर्ट हो गया 12800 अब हमें याद करना है कि सेवा निवरत कर्मचारी का वेतन कितना है तो यहां सेवा निवरत कर्मचारी का वेतन आपको क्या करना है यहां पर है पांच में से 4 कंचल के विद्ञ को हमें गटा देना पांच का वित्न आपके पास 15,000 बथेना पांच का इन इस तरह से 2,200 पास्त करें उसका वेतर नहाःका 2,200 रुपय है तो साथियों अगर आपको हमारे वीडियो प्रस्टन आते हैं तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें लाइक करें, कमेंट्स करें और किसी भी प्रकार का वीडियो कर आप प्रॉप्ट करना चाहते हैं तो आप हमें कमेंट स्बोक्स में लिख कर पेजे तक हम आप तक वीडियो पहुंचाज के अगले वीडियो में मिलेगे तब तक के लिए जैहिंद जैईबाल